So hello my dear champions, कैसे हैं आप सभी लोग? Welcome back to Unacademy CA Foundation YouTube channel. मैं हूं प्रणव और आपके लिए लेकर आया हूं बहुत ही इंपॉर्टेंट video. CA foundation दिसंबर 2022 में अगर आप एग्जामिनेशन दे रहे हैं और अगर आपका probability चैप्टर का बहुत ज्यादा टेंशन है तो मैं आपको बोलूंगा, देखो यार, अगर तुमने कर लिया है तो ये वाली सीरीज में तुम प्रॉपरली रिवाइज कर पाओगे। और अगर तुम्हें अब ऐसा लगता है कि तुम्हारे पास कम समय और तुम छोड़ना चाहते हो, मैं बोलूंगा छोड़ने से अच्छा ये जो मिनिमम वे में, फास्ट ट्रैक वे में जो probability हम कर रहे हैं, कम से कम उतना जरूर कर लो, भले तुम रेगुलर लेक्चर्स मत देखो। तो ये दोनों ही केस में आपके लिए यूजफुल होगा, रिवीजन पर्पस के लिए भी और वर्स्ट केस सिनेरियो, मतलब अगर कोई छोड़ के जा रहा है, इससे बेटर कम से कम फास्ट ट्रैक वाले पार्ट से कर ले, तो कुछ तो आपके दिमाग में वो चीज स्टोर रहेगा। फाइन सर, शुरू करता हूं सबसे पहले अपने इंट्रोडक्शन के साथ। My name is Pranav, I am a first attempt CA with 5 years of experience. After CA I am an educator by passion, by choice. दिल से रे दिल से रे। You educator for foundation level paper 3 maths LR stats, intermediate level paper 3 cost and management accounting, and proud to be part of the Bahubali team. और अगर आप मेरे कोई भी फ्री लेक्चर्स, जो मैंने रेगुलर लेक्चर्स भी लिए हैं, रिवीजन्स भी लिए हैं, सब कुछ एक जगह पर अरेंज करके रखा हुआ है इन this particular link. तो इस लिंक का यूज करके आप जो हैं सारे के सारे मेरे लेक्चर्स जो है प्लेलिस्ट फॉर्म में अभी तक जो मैंने पिछले 2 सालों में पढ़ाए हैं एक्सेस कर सकते हैं। तो चलिए let's get started, शुरू करते हैं इस अमेजिंग सेशन को। क्या आप लोग तैयार हैं? जल्दी से लाइव चैट में बताइए। How is the जोश guys? Can we start now? Yes, let's begin. चलिए शुरू करते हैं। Independent probability that the three section of the costing department are encountering the computer error are 0.2, 0.3 and 0.1. What is the probability that there would be at least one computer error? देखो भाई, मैं ये वाला पार्ट नहीं करवा रहा हूं, ये वाला पार्ट मैं नहीं करवा रहा हूं। इसका रीजन ये है कि ये हमारा कल का जो वो सुपरवाइजर वो जॉब वाला क्वेश्चन था ना, उसके जैसा सिमिलर है, तो ये मुझे करवाने की जरूरत आप लोगों को ऐसा सच नहीं है। लेकिन इसका जो सेकंड पार्ट है वो अमेजिंग है सर। सेकंड पार्ट में लिखा हुआ है कि what is the probability that there would be one and only one computer error per week. तो मैं आपको इसका जो इक्वेशन बना देता हूं तो आप समझ जाओगे। इनका कहने का मतलब यह है कि ये जो तीन लोग हैं ना, तीन लोग जो गलतियां कर रहे हैं, हम ये जानना चाहते हैं कि what is the probability कि सिर्फ एक जना गलती करे, और कौन सा एक जना ये नहीं बताया, सिर्फ एक जना। सिर्फ एक जना मतलब अगर मेरे भाई ए ने गलती करी है तो बी और सी गलती ना करें, अगर बी ने गलती करी है तो ए और सी गलती ना करें, और अगर सी ने गलती करी है तो ए और बी गलती ना करें। अब इसके आगे कैसे सॉल्व करना ये भी कोई पूछने वाली बात है। सिंपली सर इनको मल्टीप्लाई करते जाएंगे बस, क्योंकि ये इंडिपेंडेंट इवेंट्स हैं, क्योंकि ये सारे इंडिपेंडेंट इवेंट्स हैं, तो इंटरसेक्शन को हटा के मल्टीप्लिकेशन लगा दो। सर लेकिन बी कॉम्प्लीमेंट सी कॉम्प्लीमेंट कैसे निकालेंगे? अरे क्या कैसे निकालोगे? 0.3 जो अगर तुम्हारा वो बी का probability है तो बी कॉम्प्लीमेंट हो जाएगा 1 माइनस 0.3 मतलब 0.7, सी कॉम्प्लीमेंट हो जाएगा 0.9। ये भी कोई बताने वाली बात है। तो भाई जो काम की चीज थी वो बता दिया हूं, इसको आगे को सॉल्व करने का तुम्हारा जवाबदारी है, ठीक है। चलो नाउ <clears throat> भाई साहब ये हमारे कवरेज क्षेत्र से बाहर है, ये रेगुलर क्लास में करवा दिया था, लेकिन वहां भी बोल दिया था कि समझ में ना आया हो तो आप बिल्कुल ड्रॉप कर सकते हो। और आज भी वही बात दोहरा रहा हूं, इस क्वेश्चन की वजह से अपने probability के कॉन्फिडेंस को लो मत होने दो, बिल्कुल नहीं, ठीक है। यही क्वेश्चन थोड़ी आने वाला है पेपर में। नाउ थोड़ा हटके सवाल है, थोड़ा टफ है, लेकिन फिर भी मैं चाहता हूं ये वाला क्वेश्चन तुम करके जाओ, क्योंकि पता नहीं मुझे अंदर से लगता है कि ये क्वेश्चन जब भी पेपर में आएगा ना एज it is पूछा जाएगा, एज it is, ठीक है। ध्यान से सुनना क्या लिखा हुआ है। If 8 balls are distributed at random among the 3 boxes, यहां पर ऐसा नहीं बोल रहा है कि 8 में से 3 बॉल चुननी है, 8 बॉल्स को 3 अलग अलग बॉक्सेस में डिस्ट्रीब्यूट करना है। अब ऐसा कहीं भी नहीं दिया हुआ कि एक बॉक्स में कितने आएंगे क्या आएंगे, कुछ भी नहीं। तो यहाँ जो रैंडम एक्सपेरिमेंट है वो काफी बड़ा है। कैसे? क्योंकि हर एक बॉल जो तुम्हारे पास है, ball number 1, ball 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, इनमें से कोई भी बॉल तुम चुन लो ब्रो, कोई भी बॉल तुम चुन लो, हर बॉल के पास तीन तीन ऑप्शंस है कि वो बॉक्स नंबर 1, बॉक्स नंबर 2 या बॉक्स नंबर 3 में जा सकती है। 1, 2, 3, इसी तरीके से ये कहानी चलती रहेगी। मतलब एवरी बॉल हैज 3 चॉइसेस कि वो किसी भी बॉक्स में जा सकती है। 3 बॉक्स है ना हमारे पास, ये देखो, तो 3 3 3 3 3 3 3 3। तो if somebody ask you कि what is the total number of sample points in the sample space, my answer is 3 to the power. That is the speciality about this question. It's not a normal question यार, कॉम्बिनेशन का कि 8 में से 3 चुन लिया। अच्छे से पढ़ो तो सही, 8 बॉल्स को 3 बॉक्सेस में डिस्ट्रीब्यूट करना है, इसके 3 to the power 8 number of ways हैं, very large number of ways. Yes, next. अब तुमसे जो probability पूछ रहा है वो इवेंट को देख लो। What is the probability that first box would contain 3 ball? तो आपका इवेंट हो जाएगा फर्स्ट बॉल जो है वो जो है आपका 3 बॉल्स कंटेन करे। तो बहुत सिंपल है सर। अब इसका जो number of sample points of event A निकालना होगा ना, तो ध्यान से सुनिएगा। पहले तुमको 8 में से कोई भी 3 ऐसे बॉल चुनने हैं जो पहले बॉक्स में जाएंगे। फर्स्ट बॉक्स में 3 बॉल जानी है, तो सबसे पहले तुमको चुनना पड़ेगा कि 8 में से कौन सी 3 बॉल वहां जाएगी। अब देखो वो जो 3 बॉल है वो तो चली गई वहां पर, अब कितनी बॉल बची?
8 में से 3 बॉल तो बॉक्स के अंदर चली गई, अब बची मेरे पास कितनी बॉल? अब मेरे पास बची 5 बॉल। अब मेरे पास बची 5 बॉल। उन 5 बॉल्स के पास कितने ऑप्शंस हैं? बॉक्स 1 में तो वो जा नहीं सकती, क्योंकि बॉक्स 1 में तो पहले ही बोल दिया कि बस 3 बॉल आएंगी, तो बॉक्स 1 भर गया, वहां 3 ही बॉल आनी थी, ऐसा लिमिट क्वेश्चन में दिया हुआ है, और 3 बॉल वहां चली गई हैं जो कि मैंने कॉम्बिनेशन से निकाल दिया। तो अब पांचों के पांचों बॉक्सेस के लिए दो दो ऑप्शंस हैं, box 2 box 3 box 2 box 3, पांचों के पांचों बॉल्स के लिए। तो ये हो जाएगा रिमेनिंग तुम्हारा 2 into 2 into 2 into 2 into 2। अब इसका आंसर मैंने निकाल रहा हूं, 2 to the power 5 8C3 whole divided by 3 to the power 8, that's the answer. बाकी सॉल्व तुम कर लेना, पर मैंने तुमको लॉजिक बता दिया है, कैलकुलेशन में टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, ठीक है। अब ये कॉम्बिनेशन पर बेस्ड सवाल है, बिल्कुल बढ़िया वाला, thank you तरुण, ये बहुत बढ़िया सवाल है। A lot of 10 electronic component is known to include 3 defective parts. If a sample of 4 component is selected at random from the lot, what is the probability that this sample does not contain more than one defective? जब भी डिफेक्टिव इफेक्टिव वाला आता है, मैंने कॉम्बिनेशन में भी तुमको यही सिखाया था, लिखा हुआ है 10 कंपोनेंट, हाँ कितने डिफेक्टिव है वो साइड में लिख दो 3, कितने नॉन डिफेक्टिव है वो भी साइड में लिख दो 7। अब तुम्हारा सैंपल स्पेस का नंबर ऑफ सैंपल पॉइंट कितना निकलेगा? तो मैंने बोला सर 10 में से मुझे 4 कंपोनेंट सिलेक्ट करने हैं, तो मेरा NS हो जाएगा 10C4। तो ये number of sample points of sample space हो गया 10C4। अब इसको डिनोमिनेटर में लेना है तुमको probability निकालते समय। अब probability किसकी पूछ रहा है कि सैंपल में does not contain more than one defective, एक से ज्यादा डिफेक्टिव ना हो। तो मैं एक काम करता हूं ना, एक से ज्यादा डिफेक्टिव ना हो मतलब कौन कितने डिफेक्टिव हो, या तो 2 हो या तो 3 हो। नहीं सर एक से ज्यादा ना हो बोला, अच्छा एक से ज्यादा ना हो मतलब 0 हो या फिर 1 हो, या तो 0 डिफेक्टिव या तो 1 डिफेक्टिव, यही मतलब निकला ना। तो तुम्हारा इवेंट का यहां पर मतलब निकल गया आइदर 0 और 1 डिफेक्टिव, सीधी बात है। अगर तुमसे बोला है कि एक से ज्यादा नहीं होना चाहिए मतलब 0 या 1 होना चाहिए। नाउ अब दोनों की probability निकाल देते हैं, आइदर 0 या 1। अगर मैं तुमसे बोलूं कि 0 डिफेक्टिव मतलब 0 में 3 में से 0 चुनना और बाकी चारों के चारों जो तुमने सैंपल लिए हैं वो नॉन डिफेक्टिव में से चुन लेना। अगर तुमसे बोलूं 1 डिफेक्टिव, इसका मतलब 3 डिफेक्टिव में से कोई एक चुनना और 7 नॉन डिफेक्टिव में से 3 नॉन डिफेक्टिव चुनना, और इस पूरे को तुम डिवाइड कर दोगे 10C4 से तो तुमको आंसर मिल जाएगा। अब इसके आगे मैं नहीं करवा रहा हूं, लेकिन लॉजिक यहां पर क्लियर हो चुका है, कैलकुलेशन आपके हवाले। तो ध्यान से सुनिए क्या बोला मैंने यहां पर भी मैंने यही बोला क्योंकि तुमको बोला है जीरो डिफेक्टिव या एक डिफेक्टिव, मतलब जो तुम चार चीजें चुन रहे हो ना उसमें से जीरो डिफेक्टिव मतलब सारी की सारी नॉन डिफेक्टिव, 7C4। अगर तुम उसमें से एक डिफेक्टिव चुन रहे हो मतलब 3 में से एक डिफेक्टिव और 7 में से 3 non defective. I hope this is clear to everyone. Correct है sir? Done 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 done, super. Next, फिर आपका आता है ये वाला, इसको भी मैं सर आपके यहाँ पर कवरेज क्षेत्र से बाहर कर देता हूं। Does not make much sense to invest our time on this. What is the probability of A B C? जब आपको ऑलरेडी पता है कि ये इंडिपेंडेंट है, ये भी कोई पूछने वाला सवाल है। 3 2 जा 6, 4 जा 24, 0.024, मल्टीप्लाई कर देना सीधे तीनों को, और क्या। नेक्स्ट, अरे चैट्स रुक गई थी यार। हाँ, तुम्हारे हवाले कैलकुलेशन साथियों। Two balls are drawn from a bag containing 5 white and 7 black ball. What is the probability that they would be of the different color? अब देख भाई, तेरे पास कितनी बॉल है? 5 और 7, तेरे पास 12 बॉल्स हैं। उन 12 बॉल्स में से तू कितनी बॉल चुन रहा है? 2 बॉल्स चुन रहा है। तो सबसे पहले तो NS कितना हो गया? NS हो गया 12C2। अब तुमसे पूछा जा रहा है कि भैया वो दोनों डिफरेंट कलर की होनी चाहिए। इसका मतलब क्या निकला? अगर पहले वाले बॉक्स में से व्हाइट निकला है तो दूसरे वाले में से ब्लैक निकलना चाहिए, और अगर पहले वाले में से ब्लैक निकला है तो दूसरे वाले में से व्हाइट निकलना चाहिए। सीधी बात, नो बकवास, क्लियर कि पहले वाले में से ब्लैक निकला तो दूसरे वाले में से व्हाइट, इन दोनों की probability निकाल दीजिए। अब व्हाइट, पहले वाले बॉक्स में से व्हाइट निकलने की probability क्या होगी सर? पहले वाले बॉक्स में से व्हाइट निकलने की probability होगी 5C2 into, अच्छा डिवाइड में ये तो आएगा ही हर जगह, 12C2 into दूसरे वाले में से ब्लैक निकलना, that is 7C2 upon 12C2। वही अगर मैं बात करूं पहले वाले में से ब्लैक, उल्टा बोल दिया क्या मैं कुछ? पहला और दूसरा तो है ही नहीं यहाँ पर, दो बॉल की बात चल रही है, पहला और दूसरा तो यहाँ पर है ही नहीं। They would be of different colour, तो एक ब्लैक होना चाहिए एक व्हाइट होना चाहिए। तो यहाँ तो दो बॉक्सेस हैं ही नहीं ना, ज्यादा एक्स्ट्रा दिमाग लगा लेते हैं कई बार अपन लोग। मैंने एक्स्ट्रा दिमाग लगा लिया यहाँ पर। सिंपल है भाई, एक बॉल तुम्हारी व्हाइट में से होनी चाहिए, एक तुम्हारी ब्लैक में से होनी चाहिए, that's it, आ गया आंसर। 5 7 35, 12 into 11 upon 2। तो कभी कभी probability में एक्स्ट्रा दिमाग लग जाता है, ठीक है। तो option A is the correct answer. अरे सिंपल है भाई, मुझे ऐसा लगा कि दोनों बॉक्सेस में से अलग अलग कलर, अब पर बॉक्सेस हैं कहाँ भाई, वो तो पिछले क्वेश्चन में थे बॉक्सेस, इस क्वेश्चन में कौन से बॉक्स हैं? ऐसा कभी कभी मिक्सचर हो जाता है भाई माइंड में, माफ कर देना यार। नेक्स्ट, ABC mutually exclusive भी है, इंडिपेंडेंट भी, एग्जॉस्टिव भी है, तो बताइए probability कि वो साथ में हो जाएं। अरे यार ये तो थ्योरी क्वेश्चन हो गया। अगर कोई चीज एक्सक्लूसिव है तो फिर बात ही खत्म करो ना यार, बात ही खत्म करो। अगर कोई चीज एक्सक्लूसिव है तो फिर उनके साथ में होने की probability 0। Now ये मैं नहीं करवा रहा हूँ भाई, कल इसके जैसा कितना प्यारा क्वेश्चन हमने डिटेल में कर लिया है, ये भी मैं नहीं करवा रहा हूँ यार, because यहाँ पर ए प्लस बी निकालना है, इसका मतलब तुम्हें probability of A union B निकालना है, और तुम्हें यहाँ पर पी ए और पी बी दिया हुआ है, और तुमको भी पता है दो ऑप्शन है तुम्हारे पास, या तो तुम क्वेश्चन को छोड़ दो या तो इंडिपेंडेंट मान के कर लो। एक्चुअली यहाँ पर एक ही ऑप्शन है क्योंकि इंडिपेंडेंट मानना भी नहीं है, दिया हुआ है तो इंटरसेक्शन खुद निकल जाएगा। नाउ फिर से इंडिपेंडेंट दिया, पी बी निकालना, ये भी दिया हुआ है, मैं नहीं करवा रहा इसको भी। इस टाइप के क्वेश्चन अब तुम्हारे कवरेज क्षेत्र में ऑलरेडी आ चुके हैं, तो मुझे करवाने की जरूरत नहीं है। ये अच्छा सवाल है सर, आपसे पूछ रहा है what is the probability of A complement intersection B complement. मैंने बोला भाई तुम हो डी मॉर्गन लॉ, हाँ तुम हो डी मॉर्गन लॉ, तो तुमको हम ऐसे भी लिख सकते हैं A union B whole complement. हाँ तुमको हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि 1 minus probability of A union B, और हम तुमको ऐसे भी लिख सकते हैं कि 1 minus probability of A plus probability of B minus probability of A intersection B. तो अब देखिए 1 माइनस probability ऑफ ए कितना हो जाएगा small a, probability of B क्या हो जाएगा स्मॉल बी, और माइनस probability ऑफ सी कितना, वो क्या हो जाएगा सी। इसको ओपन कर दिया, 1 minus A minus B plus C, 1 minus A minus B plus C. Option D is the correct answer, correct है, बहुत बढ़िया, लाजवाब गाइस, सुपर दिशा आशीष, बहुत बढ़िया। Two coins are tossed simultaneously, साथ में फेंक रहे हैं। What is the probability that second coin would show a tail given that the first coin has shown a head? तुमको निकालना क्या है बेसिकली, तुमने दो कॉइन फेंके हैं एक साथ, मतलब तुम्हारे सैंपल पॉइंट्स कितने हैं 4। Second coin would show a tail given that the first coin is shown a head. तो बताइए probability of B oblique A, जहां पर ए का मतलब है कि पहले वाले कॉइन में, पहले वाले टॉस में, फर्स्ट कॉइन में हेड आ चुका है। तो देखो भाई तुम्हारे H T, T H, T T और एच एच, इसमें से कौन से ऐसे केसेस हैं जिसमें तुम ऐसा बोल सकते हो कि पहले वाले में हेड आ चुका है? तो मैंने बोला 2 आउट ऑफ 4 2 है ना, तो probability ऑफ ए मेरा हो जाएगा 1/2। और वही अगर मैं तुमसे पूछूं probability ऑफ बी कि what is the probability second coin would show a tail, कि दूसरे में टेल आ जाए, दूसरे में टेल आ जाए, वो कब हो सकता है? तो वो मैंने बोला वो भी दो बार हो रहा है, 1/2। अब लेकिन पूछ रहा है A intersection B upon A, तो कैसे करोगे? तो मैंने बोला कि भाई पहले वाले में हेड आ गया हो और दूसरे वाले में टेल आ गया हो, ऐसा कितनी बार हो सकता है? मैंने बोला ऐसा तो एक ही बार हो सकता है, 1/4। और what is the probability of A? 1/2।
तो ओवरऑल कितना हो जाएगा, 1/4 इंटू 2/1, तो ये भी 1/2 हो गया। आंसर घूम फिर के 0.5 ही आ गया। समझ में आ रही बात भाई? बहुत अच्छे, वेरी गुड। ये वाला क्वेश्चन जो है गड़बड़ है, गड़बड़ क्वेश्चन है, इसमें यहाँ पर आना चाहिए p upon q plus 1, लेकिन अब मैं इसको नहीं करवा रहा हूँ क्योंकि आइडियली उनको नन ऑफ these answer देना चाहिए, तो कंफ्यूजन वाली चीज़ों को छोड़ो। probability में ऑलरेडी इतना कुछ पढ़ने को कि कंफ्यूजन वाली चीज़ों में कौन फोकस करे भाई, छोड़ो ना, अलग करो, आगे बढ़ते हैं। ये तुम ऑलरेडी कर चुके हो, कल कर चुके तुम सेम चीज, मैं नहीं करवा रहा आज। It is given that a family of 2 children has a girl, what is the probability that other child is a girl. अब यार फैमिली में देखो दो बच्चे हैं तो क्या क्या हो सकते हैं, पहली गर्ल दूसरी गर्ल, पहली गर्ल दूसरा बॉय, पहला बॉय दूसरी गर्ल, या दोनों बॉय, ऐसे हो सकता है, right. What is the probability that other child is also a girl given that one girl है, वन गर्ल है, मतलब जो इवेंट तुम्हारा हो चुका है ए, वो है कि एक गर्ल तो है, एक गर्ल तो है, मतलब 3/4, कम से कम एक गर्ल तो है। और दूसरा है बी ऑब्लिक ए, ये जानते हुए कि एक गर्ल है और दूसरी भी गर्ल हो जाए, ऐसा कब हो सकता है? तो मैंने बोला देखो तीन में से एक केस मेरा ऐसा है जिसमें दोनों गर्ल हैं, तो ये एक्चुअली हो जाएगा 1/4, और जब तुम डिवाइड कर दोगे उसको तो ये तुम्हारा हो जाएगा 3/4 से डिवाइड, ये हो जाएगा 1/3, 1/3 मतलब ऑप्शन सी। लॉजिकली भी समझ सकता है ना तू कि पहले तूने तेरे सैंपल स्पेस को छोटा कर दिया तीन लोगों में, अब उस तीन में से कहां तेरी सेटिस्फेक्शन हो रही है कि दोनों ही गर्ल हो, ऐसा तीन में से एक बार हो रहा है, तो 1 out of 3, correct sir? चलो very good Kanika, superb, enjoy, सारा का सारा करना, छोड़ के मत आना कुछ भी। Now what is the probability problem would be solved, भाई ये वही वाला है, डी मॉर्गन लॉ और यूनियन को साथ में लगाया था कल हमने, वो जॉब वाला क्वेश्चन था, बिल्कुल सिमिलर क्वेश्चन है ये भी। What is the probability that at least 2 of them will survive, अब मैं इसकी इक्वेशन बना देता हूं। एटलीस्ट 2 ऑफ देम मतलब ए जिंदा रह जाए, बी जिंदा रह जाए, लेकिन हमारे सी जो है वो टे हो जाए। probability की ए जिंदा रह जाए, बी टे हो जाए और सी जिंदा रह जाए। और तीसरा है probability की ए भी जिंदा रह जाए, बी भी जिंदा रह जाए, लेकिन सी जो है नहीं, ए जो है वो टे कर जाए। और ये तो हो गया दो लोग कि दो लोग सर्वाइव कर गए, लेकिन यहां तो एटलीस्ट 2 बोला है, तो एक ऐसा भी केस ले लो जिसमें तीनों सर्वाइव कर जाएं, ए इंटरसेक्शन बी इंटरसेक्शन, ये चारों का probability का टोटल कर दोगे तो तुम्हारा काम हो जाएगा सर, ठीक है, very good. Tom speaks truth in 30% cases, Dick speaks truth in 25% cases. What is the probability that they would contradict each other? मतलब अगर टॉम भाई ने सच बोला है तो डिक भाई गलत बोलेंगे, तो मैंने बोला एक का सही वाला probability तो दूसरे का झूठ वाला probability, पहले का झूठ वाला probability तो दूसरे का सही वाला probability, बस यही तुमको निकालना है, that's it. 0.3 into 0.75 m plus 0.7 into 0.25 m plus memory recall 0.4, which is option B। ठीक है सर, चलिए ये तो अपने कवरेज क्षेत्र से बाहर है, ये भी छोड़ो, रहने दो, ये ऑलरेडी कर चुके हैं, वो सेम क्वेश्चन है, बस अब एमसीक्यू के फॉर्मेट में आ गया है। चलिए तो इसके साथ अब मैं आ चुका हूं आप लोगों के लिए रैंडम वेरिएबल probability distribution के अंदर। मैं यहाँ पर आपको कुछ इंपॉर्टेंट बात बताना चाहता हूँ। सबसे पहले रैंडम वेरिएबल क्या होता है। देखो, तुमने स्टैटिस्टिक्स का बेसिक्स पढ़ा था मेरे साथ जब हम 20 मार्क्स का रिवीजन कर रहे थे, मेन क्लास में भी पढ़ा था, तो हमने एक वर्ड पढ़ा था वेरिएबल। वेरिएबल का मतलब होता है कोई भी वैल्यू जो वेरी करती हो, that is variable. पर वो कहीं भी कोई भी नंबर में चलता था। यहां पर हम बात कर रहे हैं एक रैंडम एक्सपेरिमेंट के अंदर वेरिएबल, मतलब जैसे मैंने बोला कि 3 बार कॉइन उछाल रहे हो तो नंबर ऑफ हेड्स को मैंने एक वेरिएबल बना दिया, या फिर नंबर ऑफ टेल्स को मैंने वेरिएबल बना दिया। इस तरीके से हम number of heads, number of tails, इस तरीके के रैंडम वेरिएबल डिफाइन कर सकते हैं ना रैंडम एक्सपेरिमेंट। तो उस चीज को अब हम सिर्फ वेरिएबल नहीं बोलेंगे, उस चीज को अब हम बोलेंगे random variable. It is a variable defined on a sample space of a random experiment. तो मतलब रैंडम एक्सपेरिमेंट होना चाहिए, उसके अंतर्गत बनाया हुआ वेरिएबल जो है वो रैंडम वेरिएबल कहलाएगा। अब जिस तरीके से तुम्हारे वेरिएबल भी दो टाइप के होते थे, एक डिस्क्रीट और एक कॉन्टिन्यूस, वैसे तुम्हारा जो रैंडम वेरिएबल है वो भी दो टाइप का होगा, डिस्क्रीट और कॉन्टिन्यूस। हम यहां पर probability चैप्टर के अंदर सिर्फ डिस्क्रीट की बात करते हैं, और रही बात तुम्हारे कॉन्टिन्यूस की, तो कॉन्टिन्यूस की बात हम लोग करते हैं कहां पर जाके, कॉन्टिन्यूस की बात करते हैं सर हम लोग थ्योरेटिकल डिस्ट्रीब्यूशन चैप्टर के अंदर जाके। ठीक है, अब सुनो, probability distribution का मतलब क्या होता है। आप लोगों ने फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन पढ़ा है, फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन की वैल्यू लिखते हैं, वैल्यू के सामने उसकी फ्रीक्वेंसी लिखते हैं, दोनों की टेबल बना देते हैं, उस टेबल को हम फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन बोलते हैं। यस और नो? हाँ सर। उसी तरह अगर तुमने कोई ऐसी टेबल बना दी जिस टेबल के अंदर एक तरफ तो तुमने रैंडम वेरिएबल की वैल्यूज लिख दी और दूसरी तरफ उनकी कॉरेस्पॉन्डिंग probability लिख दी, तो इसे हम लोग बोलते हैं सर probability distribution. अब मैं आपको एक बढ़िया सा एग्जांपल देके इस चीज को फटाफट समझा देता हूं कॉन्सेप्चुअली। अगर कॉइन 3 बार उछाला गया है और x का मतलब है नंबर ऑफ हेड्स, तो अब सुनिए, x is a random variable, ऐसा क्वेश्चन ने मुझे बोल दिया है। सबसे पहले मैं लिखता हूं मेरा रैंडम एक्सपेरिमेंट क्या है, कॉइन टॉस्ड 3 टाइम्स। अब मेरा सैंपल स्पेस क्या बनेगा, मेरा सैंपल स्पेस बनेगा 3 के 3 हेड आ जाए, या फिर HHT आ जाए, या HTH आ जाए, या HTT आ जाए, THT आ जाए, TTH आ जाए, TTT आ जाए। 1 2 3 4 5 6 7, THH बाकी है ना, THH और आगे बाकी है। ये हो गए तुम्हारे 8 सैंपल पॉइंट्स, मतलब नंबर ऑफ सैंपल पॉइंट्स हो गए 8। चलो नो प्रॉब्लम। अब तुमसे पूछ रहा है सर x, x है हमारा रैंडम वेरिएबल जिसका मतलब है नंबर ऑफ हेड्स। अब मैं आपसे पूछना चाहता हूं भाई कि अलग अलग आउटकम्स में अलग अलग नंबर ऑफ हेड्स हैं, जैसे इसमें 3 है, इसमें 2 है, इसमें 2 है, इसमें 1 है, इसमें 1 है, इसमें 1 है, इसमें 0 है और उसमें 2 है। इसका मतलब तुम्हारी जो x की पॉसिबल वैल्यूज हैं क्या क्या हो सकती हैं, या तो एक भी हेड ना आए, या तो एक आ जाए, दो आ जाए, या तो तीन के तीनों हेड आ जाए। तीन से ज्यादा पॉसिबल नहीं है, क्यों? क्योंकि तीन बार कॉइन उछाल रहे हो तो चार बार कैसे हेड आ सकता है, करेक्ट है। चलिए ये एक्स की पॉसिबल वैल्यूज हो गई। अब मैं एक टेबल बनाता हूं कि एक्स की वैल्यू 0, एक्स की वैल्यू 2, एक्स की वैल्यू 2, 1, 2, 3, और इसके सामने लिखता हूं probability. और अब मैं आपसे पूछता हूं, रैंडम वेरिएबल की वैल्यू 0 आ जाए इसके कितने चांसेस हैं? रैंडम वेरिएबल की वैल्यू 0 हो इसके कितने चांसेस हैं? तो तुम बोलोगे 1 out of 8। Number of heads की वैल्यू जो है तुम्हारी वो 1 आ जाए, ऐसा कितनी बार हुआ है? 1, एक ही हेड हो सर, एक तो यहां है, एक तो यहां है और एक तो यहां है, तीन बार हुआ है। तुम्हारे नंबर ऑफ हेड्स की वैल्यू 2 आ जाए, ऐसा कब कब हुआ है? HHT, HTH और THH, this is also 3 out of 8। और तीनों के तीनों हेड आ जाए, ऐसा एक ही बार हुआ है। Now this table which actually shows the random variable values and corresponding probability distribution, इस टेबल को हम बोलते हैं probability distribution. सिंपल, इस टेबल को हम बोलते हैं probability distribution. लेकिन फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन और probability distribution एक बेसिक अंतर कि फ्रीक्वेंसी का टोटल तो जो क्वेश्चन में होगा वही होगा, लेकिन probability का टोटल हमेशा 1 आता है। तो तुम्हारा डिस्ट्रीब्यूशन सही बना है या नहीं बना है उसको चेक करने के लिए तुम इसका टोटल करके देख सकते हो, and it will always come to 1, इसमें कोई डाउट नहीं है। ठीक है, तो ये था हमारा basic idea about what is the probability distribution table, what is probability distribution basically. Now सबसे पहला कॉन्सेप्ट आता है एक्सपेक्टेड वैल्यू। जैसे तुम फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन का एएम निकालते हो ना, वैसे ही probability distribution का भी तुम एएम निकाल सकते हो। मैं तुमको बताता हूं कैसे। देखो, जब हम फ्रीक्वेंसी वाला टॉपिक पढ़ रहे थे, मतलब जब हम स्टैटिस्टिक्स पढ़ रहे थे, तो हम लोग एएम का फॉर्मूला लिखते थे like this, sigma of f x upon sigma of f। अब उसी को अब एएम ना बोलते हुए मैं यहां पर बोलूंगा एक्सपेक्टेड वैल्यू। तो expected value of x is summation of p x upon summation of p। सीधी सी बात है, तुम्हारा हर चीज जहां जहां फ्रीक्वेंसी लिखा होता था वहां वहां probability लिखा हुआ है, तो तुम्हारे फॉर्मूले में भी जहां जहां फ्रीक्वेंसी आ रहा था अब वो probability बन जाएगा। लेकिन इस फॉर्मूले को मैं थोड़ा सा रिवाइज कर सकता हूं, because I know that sigma of the p, ये वैल्यू तो हमेशा 1 आनी है, this value will always be 1, क्योंकि मुझे पता है कि समेशन ऑफ पी तो हमेशा 1 आना है। तो इसका मतलब फिर अगर आपको एक्सपेक्टेड वैल्यू निकालनी है तो डिनोमिनेटर लिखने की जरूरत नहीं है, you can directly write sigma p x, that's it. अब ये आपका एक फॉर्मूला बन के निकल गया जिसको कि आप कहीं भी यूज कर सकते हो। मतलब अगर मैं आपसे ई एक्स की जगह ई वाई पूछ लूं तो आप बोल दोगे ई वाई का मतलब हो जाएगा सिग्मा पी वाई, मतलब x की जगह px, मतलब फंक्शन जैसा बन गया। अगर मैं पूछ लूँ ई एक्स स्क्वायर तो तुम बोल दोगे सिग्मा px square, कहीं भी यूज कर सकते हो। ये तो हो गई am की बात। चलो हम लोग इस क्वेश्चन में am निकाल देते हैं। तो अगर मुझे इस क्वेश्चन में am मतलब expected value of probability distribution निकालना है तो उसके लिए मुझे करना पड़ेगा इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई, x और p का समेशन मल्टीप्लिकेशन और उसका सम कर देना फाइनली। तो 0 into 1/8 0/8, 1 into 3/8 3/8, 2 into 3/8 6/8 and 3 into 1/8 3/8। इस पूरे को मैंने जोड़ा, it is coming to 3 6 9 3 12/8। इसका मतलब एक्सपेक्टेड वैल्यू की वैल्यू हो गई 12/8 और 12/8 मतलब कितना होता है भाई, कितना होता है 12/8, 1.5। तो ये हो गया आपका एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ, चलेगा, ठीक है, this is expected value of x। अब दूसरी चीज जो हम लोग सर स्टैटिस्टिक्स में पढ़ते हैं वो है हमारा वेरिएंस। वेरिएंस का फॉर्मूला हमने पढ़ा था sigma of f x square upon sigma of f minus x bar का होल स्क्वायर। अब उसी चीज को जब तुमको यहां पर probability की दुनिया में पढ़ना है तो तुम उसको नाम दोगे V x। Variance of random variable x is sigma of p x square divided by sigma p minus, क्योंकि तुम्हारा मीन अब हो चुका है एक्सपेक्टेड वैल्यू, तो उस पूरे का स्क्वायर। अब ये तो तुम्हारा 1 हो जाएगा डिनोमिनेटर, और सिग्मा पी एक्स स्क्वायर मैंने अभी तुमको बताया था कि ई एक्स स्क्वायर लिख सकते हो उसको, तो तुम्हारा फॉर्मूला बन के निकल जाएगा E of x square minus E of x का होल स्क्वायर। क्या समझे? ई ऑफ एक्स स्क्वायर और ई ऑफ एक्स का होल स्क्वायर, इससे तुम्हें मिल जाएगा वेरिएंस। तो चलो भाई अब हम लोग वो भी निकाल देते हैं, पी एक्स स्क्वायर, क्योंकि अगर मुझे expected value of x square निकालना है तो पी एक्स स्क्वायर करना पड़ेगा। तो एक्स का स्क्वायर मतलब 0 का स्क्वायर अपॉन 8, 1 का स्क्वायर इंटू 3/8 मतलब 3/8, 2 का स्क्वायर 4 3 जा 12/8, 12/8, 3 का स्क्वायर 9, 9 3 जा 27/8। इस पूरे को जोड़ो कितना आ रहा है भाई, 3 12 27, 3 3 12 27, it is coming to 42 आ रहा है, कितना आ रहा है, 3 12 27, is coming to 42 upon 8। एक बार इसको फिर से चेक कर लेते हैं, 42 अपॉन 8, 0 का स्क्वायर इंटू 1/8 0 आ जाएगा, 1 का स्क्वायर इंटू 3/8 3/8, 2 का स्क्वायर 4, 4 इंटू 3 12/8, 3 का स्क्वायर 9, 9 3 27/8, 27 39 39 3 42, 42 अपॉन 8। तो ये वैल्यू आ गई तुम्हारी 42/8। इसको कि मैं लिख भी सकता हूँ 42/8 इज 5.25, इसको मैं लिख सकता हूँ 5.25 और माइनस कर दूंगा एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ एक्स के साथ, जो कि कितना है 1.5, उसके स्क्वायर के साथ।
बता दीजिए what will be the variance of random variable x? It will be 1.5 का square subtracted from 5.25, the answer is coming to 3। और अब अगर तुमसे कोई पूछ लेता है what is the standard deviation of random variable x, तुम बोल देना 3 का रूट, that's it. तो आपने मीन निकालना भी सीख लिया जिसे आप प्यार से एक्सपेक्टेड वैल्यू बोलते हो, आपने वेरिएंस निकालना भी सीख लिया, और वेरिएंस अगर बन गया तो फिर तो एसडी बन ही गया है, तो I hope उसमें प्रॉब्लम नहीं है। तो फॉर्मूला देख लीजिए जो मैंने आपको डिराइव करके बताया, expected value of x is summation of p into x, उसको हम एम भी बोल सकते हैं। probability की दुनिया में एम को इस वाले साइन से दिखाया जाता है और इस वाले साइन को हम लोग बोलते हैं mu, we call it mu, M U mu. रही बात वेरिएंस की, तो वेरिएंस को इस वाले साइन से तो तुम दिखाते ही हो, ये तुम्हारा फॉर्मूला बन के निकल जाएगा। एक तो वो पुराना वाला फॉर्मूला नहीं था हमारा वेरिएंस का, x minus x बार का होल स्क्वायर अपॉन एन, एक तो वैसे भी निकाल सकते हो, और दूसरा जो हम शॉर्टकट यूज करते थे sigma of x square upon n minus x bar का होल स्क्वायर, तो यहाँ पर वो वाला लग गया। तो ये शॉर्टकट वाले से मैंने तुमको बताया था ऑब्वियसली, और ये वाला ज्यादा ईजी होता है तुम्हारा करने के लिए, इसमें थोड़ा ज्यादा टाइम लगता है, ठीक है। और फिर ये प्रॉपर्टीज हैं कि किसी कांस्टेंट की एक्सपेक्टेड वैल्यू निकालोगे तो भाई जब वो वैल्यू कांस्टेंट ही है तो एक्सपेक्टेशन भी कांस्टेंट होगी ना, फिर सेम वैल्यू का कांस्टेंट वैल्यू का एवरेज क्या होता है, कांस्टेंट ही रहता है, वही वाली बात है। ये अच्छा प्रॉपर्टी है कि ई एक्स प्लस वाई लिखा हो तो ई एक्स प्लस ई वाई कर दो, ई एक्स इंटू वाई लिखा हो तो मल्टीप्लाई कर दो सीधे। कोई कांस्टेंट अगर वेरिएबल में मल्टीप्लाई तो वो बाहर आ जाएगा, चेंज ऑफ स्केल की तरह ही और कुछ नहीं। नाउ जैसे यहां पर तुमको एक्सपेक्टेड वैल्यू और स्टैंडर्ड डेविएशन पूछा था उसी सवाल का, लेकिन मैंने बोला कि मैं वही कर देता हूं ना, डबल डबल क्यों काम करेंगे। तो मैंने यहाँ ऑलरेडी एक्सपेक्टेड वैल्यू निकाल दिया है 1.5 और ऑलरेडी वेरिएंस भी निकाल दिया 3, तो वही आगे वाला एग्जाम्पल हमने पहले सॉल्व कर दिया है। अब आपके पास इस टाइप के सवाल आएंगे, देखो क्या पूछ रहा है। ये रहा आपका random variable following probability distribution, चलिए इसका ये वाला वैल्यू निकालिए। ये वाला वैल्यू मतलब क्या, साफ देख के समझ में आ रहा है वेरिएंस का फॉर्मूला है। अब मैं तुमसे क्या बोलूंगा, मुझे दो चीज चाहिए, मुझे चाहिए सिग्मा पी एक्स स्क्वायर और मुझे एक चाहिए सिग्मा पी एक्स, ताकि उसका होल स्क्वायर निकाल सकूं मैं। सबसे पहले हम निकाल देते हैं sigma P x. Sigma P x मतलब क्रॉस प्रोडक्ट कर दो इन दोनों का। पहले ये निकालो, एक्सपेक्टेड वैल्यू निकालो। Sir 4 into 1, 4 into 0.15 m plus 5 into 0.2 m plus 7 into 0.4 m plus 8 into 0.15 m plus 10 into 0.1 m plus memory recall, that is 6.6। उसका तुमको करना है स्क्वायर। और अब मैं चाहता हूं कि तुम क्या करो, ऊपर ऊपर वाली वैल्यूज का x का स्क्वायर करके फिर probability से मल्टीप्लाई करो। तो 4 into equal to into 0.15 memory plus 5 into equal to into 0.2 memory plus 7 into equal to into 0.4 m plus 8 into equal to into 0.15 m plus और 10 into equal to into 0.1 m plus memory recall, that is 46.6।
तो ये हो जाएगा तुम्हारा 3.04। तो 3.04 is your variance. अब तुमसे पूछ रहा है वेरिएंस ऑफ 3x minus 4 निकालो। तो भाई सीधी सिंपल सी बात होती है कि पहले मुझे इसका SD निकालना पड़ेगा, SD of x 3.04 का रूट, तो SD of y क्या आ जाएगा, चेंज ऑफ स्केल का इंपैक्ट लेना है, 3 टाइम्स ऑफ 3.04 का रूट, और अब y का वेरिएंस निकाल दो, तो वो हो जाएगा 3 का स्क्वायर 9 और 3.04 वाले रूट का स्क्वायर 3.04, आंसर हो गया 27.36। ये एक इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल था जो हमने कर लिया है। इस टाइप का सवाल पेपर में बहुत पूछा जाता है भाई, क्योंकि बहुत इजी भी होता है लेकिन इंपॉर्टेंट भी होता है। एक बिजनेस जो है वो प्रॉफिट करता है 50,000 का या फिर लॉस करता है 20,000 का। प्रॉफिट की probability 0.75 और लॉस करने की probability 0.25 है, तो उसका एक्सपेक्टेड प्रॉफिट क्या है। तो सबसे पहले यहां पर x का मतलब है प्रॉफिट, और x की क्या क्या वैल्यूज पॉसिबल है। x की एक पॉजिटिव वैल्यू पॉसिबल है 50,000 और x की एक नेगेटिव वैल्यू पॉसिबल है that is 20,000। Probability क्या है सर? प्रॉफिट होने की probability है 0.75 और लॉस होने की probability है 0.25। तो नाउ अगर आपसे कोई पूछता है what is the expected value, तो तुम बोल दोगे ठीक है, तो सीधे निकल जाएगा मेरा this into this plus this into this. ध्यान रखिएगा ये नेगेटिव है तो ये नेट होके माइनस होके आएगा वैल्यू। तो 50,000 into 0.75 memory plus and 20,000 into 0.25 memory minus, memory recall 32,500 rupees. इसके पेपर में आने के काफी चांस है इस टाइप ऑफ वेराइटी के क्वेश्चन के, not exactly this one कि पता चला तुम 32,500 रट के चले गए कि ऐसा कोई भी सवाल आएगा 32,500 लगा के आऊंगा, नहीं भाई, लॉजिक रट के जाओ। चलो, अब बॉक्स कंटेन 12 इलेक्ट्रिक लैंप जिसमें से 5 डिफेक्टिव हैं और एक मैन जो है वो 3 लैंप सिलेक्ट करता है रैंडमली। तो बताइए एक्सपेक्टेड नंबर ऑफ डिफेक्टिव क्या आ सकते हैं। अब देखो भाई, अगर तुम्हारा रैंडम एक्सपेरिमेंट है selection of 3 lamps out of 12, तो इसका मतलब अगर मैं रैंडम वेरिएबल डिफाइन कर दूं नंबर ऑफ डिफेक्टिव लैंप्स की, तो अगर तुमने चुने ही 3 लैंप हैं तो डिफेक्टिव ज्यादा से ज्यादा 3 आएंगे और उससे ज्यादा क्या आएंगे? या तो एक भी डिफेक्टिव नहीं आएगा कि तुमने जितने भी तुमने 3 लैंप चुने वो इन पांचों में से उठा लिए तुमने, या तो एक डिफेक्टिव, या तो 2 डिफेक्टिव, या तो 3 डिफेक्टिव। फिर इसकी तुम probability निकाल दो। probability निकालोगे कैसे? कॉम्बिनेशन वाले फॉर्मूले की मदद से कि एक भी डिफेक्टिव अगर नहीं है तो इसका मतलब जो 12 में से मेरे पास 7 नॉन डिफेक्टिव है ना, और 12 में से 5 डिफेक्टिव है ना, तो मैं जब नॉन डिफेक्टिव बोल रहा हूं मतलब मैं तीनों के तीनों लैंप जो है नॉन डिफेक्टिव वाले में से चुन रहा हूं, होल डिवाइडेड बाय 12C3, ये probability बन गई। दूसरा वाले केस में मैं बोलूंगा कि 5 जो डिफेक्टिव है उसमें से 1 और 7 जो नॉन डिफेक्टिव है उसमें से 2, 12C3, या फिर 5C2 7C1 12C3, या फिर 5C3 मतलब तीनों के तीनों डिफेक्टिव 12C3। इसका आंसर तुमको निकालना है। मजे की बात, जब तुम ये पूरा सॉल्व करके टोटल निकालोगे तो 1 आएगा, उससे तुम्हें बड़ी खुशी मिलेगी कि वाह, इसका मतलब कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आया। और आएगा भाई, बिल्कुल आएगा, उसकी टेंशन मत लो तुम। नाउ मॉइदुल जो है वो 2 बॉल निकालता है एक बैग में से, और उस बैग में 3 व्हाइट और 5 रेड बॉल रखी हुई हैं, और उसको दिखता नहीं है कि वो कौन सी बॉल निकाल रहा है। कंपटीशन ऐसा रखा गया है कि अगर वो व्हाइट बॉल निकालेगा ना तो उसको 500 रुपए मिलेंगे, अगर वो रेड बॉल निकालेगा तो उसको 200 रुपए मिलेंगे। तो बताइए इस गेम से उसकी क्या एक्सपेक्टेशन है? तो मैंने बोला देखो भाई, इस गेम में जो उसको पैसे मिलने वाले, prize money, X is equals to prize money, X जो है वो प्राइज मनी के बराबर है। तो एक्स की क्या क्या वैल्यूज पॉसिबल है? मैंने बोला वो डिपेंड करेगा कौन सा केस है, क्योंकि तुम 2 बॉल निकाल रहे हो, अगर दोनों की दोनों व्हाइट बॉल निकल गई तो बल्ले बल्ले शावा शावा। क्यों? क्योंकि व्हाइट बॉल में 500 मिलते हैं तो 2 व्हाइट बॉल में 1000 मिल जाएंगे। अगर तुम्हारी एक व्हाइट और एक रेड निकली तो 500 और 200 700 रुपीज मिल जाएगा। और अगर तुम्हारी दोनों रेड निकली तो किस्मत तुम्हारी बड़ी खराब है भाई, तुमको सिर्फ 400 रुपए मिलेंगे। अब उनकी कॉरेस्पॉन्डिंग probability यहां निकाल के एक्सपेक्टेड वैल्यू निकाल देंगे। अब probability कैसे निकालोगे? फिर कॉम्बिनेशन कि भाई मैं 8 में से 2 बॉल चुन रहा हूं तो ये हो गया मेरा NS की वैल्यू। और अगर तुमको बताना है कि 2 व्हाइट बॉल चुननी है, मतलब 3 में से दोनों की दोनों व्हाइट बॉल चुन ली तुमने। फिर मान लो तुमको बोलता है कि एक व्हाइट और एक रेड, तो 3 में से एक व्हाइट, 5 में से एक रेड अपॉन अगेन 8C2। और फिर तीसरा हो जाएगा तुम्हारा कि पांचों की पांचों रेड बॉल में से कोई 2 बॉल चुन लेना अपॉन 8C2। इस पूरे का टोटल करोगे 1 आएगा, और इसको इससे क्रॉस प्रोडक्ट करोगे एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ गेम आ जाएगी। अब जो भी वैल्यू आएगी ना, ये तो पक्का है कि 400 रुपए से तो कम का प्रॉफिट होगा ही नहीं, क्योंकि 400 तो कम से कम है, तो एवरेज तो 600 625 कुछ आ रहा है, शायद 625 लिख रहे हैं बच्चे। तो तुमसे पूछ रहा है क्या ये गेम में पार्टिसिपेट करना सही है? अगर इस गेम की एंट्री फीस, जो है 400 रुपए की, तो क्या तुम इस गेम में पार्टिसिपेट करोगे? ऑब्वियसली करेंगे यार, इतना इजी गेम है, 400 रुपए तो उसमें श्योरली मिल रहे हैं, तो घाटा तो कुछ है ही नहीं, नो लॉस। Now 100 नेचुरल नंबर, एक रैंडम एक्सपेरिमेंट की 100 नेचुरल नंबर में से एक नेचुरल नंबर उठाना है, दूसरा रैंडम एक्सपेरिमेंट 200 में से एक उठाना है, उनके expected value of the product की वैल्यू क्या होगी। तो भाई मैं दो एक्सपेरिमेंट मान लेता हूँ, एक को x मान लेता हूँ, एक को y मान लेता हूँ, क्योंकि यहाँ पर मेरे पास जो रैंडम वेरिएबल की वैल्यूज हैं वो है 1 2 3 से लेके 100 तक, और उन सब की probability आ जाएगी 1/100, 2/100, 3/100 से लेके 1/100 तक। नहीं, probability तो सबकी 1 ही रहेगी, सॉरी probability तो सबकी 1/100, 1/100, 1/100 ही रहेगी ना। हाँ, जब तुम px निकालने जाओगे तब ये हो जाएगा 1/100, 2/100, 3/100 करके 100/100 तक। उस पूरे को तुम अगर जोड़ दोगे तो वो हो जाएगा तुम्हारा 1 + 2 + 3 से लेके 100 तक होल डिवाइडेड बाय 100। यहाँ पर तुम्हारा वो वाला फॉर्मूला लग जाएगा सीक्वेंस एंड सीरीज का, 100 into 100 plus 1 upon 2 divided by 100। तो 100 100 कैंसिल हो गए, बच गया तुम्हारा 50.5, 101 अपॉन 2। वही सेम चीज जब तुम दूसरे वाले में करोगे तो उसका आ जाएगा 200 वाला, तो 200 इंटू 200 1 अपॉन 2 अपॉन 200, ये दोनों भी कैंसिल हो जाएंगे, हो जाएगा 100.5। तो ये हो गया एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ x, ये हो गया एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ y, और तुमसे पूछ रहा है expected value of the product, तो 50.5 और 100.5 को मल्टीप्लाई कर देना आपस में, you will get the answer. ठीक है, अब जैसे ये क्वेश्चन है भाई, इसमें कोई दम की बात नहीं है, तुमको k की वैल्यू नहीं पता ना, कोई बात नहीं, इस पूरे का सम 1 के बराबर हो जाएगा। ये पूरे का सम अगर 1 के बराबर हो गया तो k की वैल्यू निकल जाएगी। सॉल्व करोगे तुमको आराम से मिल जाएगा k का वैल्यू is 0.1, और अकॉर्डिंगली तुम इसमें डालते जाओगे। अब तुमसे जैसे पूछ रहा है what is the probability of x less than 3, ध्यान दीजिएगा less than 3, less than equal नहीं लिखा हुआ है, तो लेस देन 3 मतलब इतनी प्रोबेबिलिटीज को जोड़ दो, तो ये तीनों वैल्यूज को आप ऐड कर दीजिएगा। अगर आपसे पूछता है x more than equals to 4, मतलब 4 या उससे ज्यादा, तो ये सारी प्रोबेबिलिटीज को आपस में जोड़ देना k की वैल्यू डालने के बाद, that's it, और कुछ दम की बात नहीं उसमें। फिर यहां पर है 2 से लेके 5 तक, तो 2 के बाद मतलब 3 से 5 तक, 3 4 5, क्योंकि 2 को नहीं काउंट करना है, 3 को करना है, 4 को करना है, 5 को करना है, मतलब ये तीनों की probability काउंट कर देना आखिरी वाले में, हो जाएगा तुम्हारा काम। ये एक्सपेक्टेड वैल्यू निकालना, कोई सवाल है भाई? ये 0 को इससे मल्टीप्लाई कर दो, 1 को इससे कर दो और इसको इससे कर दो, आंसर आ जाएगा। ये तो तुम्हारा change of origin change of scale है, इसमें तो कुछ करने की जरूरत नहीं है। स्टैंडर्ड डेविएशन पूछ रहा है, कोई बात नहीं, अभी तो 2 बार निकाला, तीसरी बार भी निकाल देना, summation of p x square minus summation of p x का होल स्क्वायर और उसका रूट कर देना फिर जाके। डिफेक्टिव वाला अभी जो मैंने करवाया बिल्कुल उसका कॉपी पेस्ट क्वेश्चन है। At least one error, expected number of correct statements. अब यहां पर क्या expected number of correct statements पूछ रहा है ना तुमसे, तो एक्सपेक्टेड नंबर पूछ लिया है, तो नंबर ऑफ करेक्ट स्टेटमेंट्स तुमको निकालना पड़ेगा।
ये तुम्हारा जो है रैंडम वेरिएबल हो जाएगा, ठीक है। और उसकी probability तो तुमको दी हुई है, तो 60, 70 और 90, और उसमें रिस्पेक्टिवली तुम्हारा एरर। ये वाला क्वेश्चन एक्चुअली हो चुका है, जरूरत नहीं है। ये तुम्हारा उसके जैसा है, वो प्राइज मनी जो है ना हमारा, व्हाइट बॉल निकाली तो इतने रुपए मिल गए, रेड बॉल निकाली तो बिल्कुल उसी के जैसा छोटी वैल्यू में दिया हुआ है। ये हम ऑलरेडी कर चुके हैं, that's it. Last आता है स्टैटिस्टिकल डेफिनेशन ऑफ probability, जो सिर्फ तुमको ये बताता है एक थ्योरेटिकल क्वेश्चन कि क्या है probability में भी तुम वही करते हो कि एक पर्टिकुलर केसेस का फेवरेबल आउटकम लेके टोटल से डिवाइड कर देते हो। और जब तुमने स्टैटिस्टिक्स पढ़ा था तो वहां भी तुम यही करते थे कि जब तुम रिलेटिव फ्रीक्वेंसी निकालते थे तो एक क्लास इंटरवल की क्या फ्रीक्वेंसी डिवाइडेड बाय टोटल। तो बोल रहा है रिलेटिव फ्रीक्वेंसी का कॉन्सेप्ट और probability का फॉर्मूला थोड़ा मिलता जुलता है। That is statistical definition of it कि it is based on the concept of relative frequency, that's it, ठीक है। तो ये लिमिट इमिट कुछ डरो मत इससे, ये सिर्फ थ्योरेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से दिया हुआ है कि अगर आप frequency of the particular outcome divided by total outcome को डिवाइड करते हो और इस चीज को इनफाइनाइट टाइम्स तक एक्सपेरिमेंट करते हो तो आपका probability बिल्कुल मैच कर जाएगा आपके आंसर से। मतलब अगर आज मैं तुमको बोलूँ ना, एक एक्सपेरिमेंट देता हूँ, पेपर की बात करना अभी मत करना, नहीं तो पेपर छूट जाएगा। कॉइन लेना और कम से कम 1 लाख बार कॉइन उछाल के देखना, 1 लाख बार, और काउंट करते चलना कि नंबर ऑफ हेड्स कितने आ रहे हैं। देखना 1 लाख बार जब पूरा होगा ना तुम्हारा, तो ऑलमोस्ट उसमें से 50,000 बार हेड आया होगा और 50,000 बार टेल आया होगा। सर हम कैसे मान लें? करके देख लो, करके देख लो, मैंने तो करके देखा था, ठीक है, इसलिए बोल रहा हूं, तुम भी करके देख लो। अच्छा, इसमें सवाल कैसा बन रहा है? इस वाले में कुछ सवाल नहीं बन रहा है भाई। क्या बोल रहा है? If a worker is selected at random, what is the probability कि उसकी वेज जो है वो 50 रुपए से कम है, तो ऐसे तो कोई भी नहीं है, जीरो हो जाएगा। What is the probability कि उसकी जो वेज है वो 80 रुपए से कम है, 80 रुपए से कम मतलब ये तीनों का sum divided by total number of worker which is I think 150, इन तीनों का सम करके 150। ये रिलेटिव फ्रीक्वेंसी तो निकालनी हो गया ना बस। सेट ए मैं नहीं करवा रहा हूँ रिवीजन में, क्योंकि इससे थ्योरी क्वेश्चंस ऐसा चाहते नहीं और टाइम भी हमारा ऑलमोस्ट ओवर होने वाला है। सो I hope guys कि probability हमारा प्रैक्टिकल पार्ट अच्छे से हो गया है, आराम से हो गया, शानदार तरीके से हो गया है। 4 लेक्चर लिए 50-50 मिनट के, लेकिन कोई भी चीज़ छोड़ी नहीं है। जो चीज़ छोड़ी है वो खुल के बताया मैंने, पहले दिन से बताया था कि छोड़ूंगा। वो तुम्हारा जो बॉल एक बॉल से उठाया, एक बैग से दूसरे बैग में डाल दिया, वो वाले बड़े बड़े सवाल जिसमें अपने आप में 15-20 मिनट सवाल में लग जाता है, सेंस नहीं बनता ना। अदरवाइज मुझे बताइए ना, probability तो तुमको बनती है, कौन बोलता है तुमसे probability नहीं बनती? बिल्कुल बनती है। सो गाइज I hope कि आप लोगों को ये video बहुत हेल्पफुल लगा। Let me tell you one important thing, अगर आप probability का फास्ट ट्रैक रिवीजन यहाँ से कर रहे हैं तो this is a complete series और उसकी प्लेलिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगी। तो बीच के लेक्चर से ज्वाइन ना करें, लेक्चर 1 से ही देखें, ज़्यादा यूजफुल रहेगा। और प्लेलिस्ट की लिंक अपने पास रखें, कभी भी आप उसे यूज़ कर सकते हैं बाद में फ्यूचर रेफरेंस के लिए। तो unacademy की स्पेशल क्लासेस भी आप देख सकते हैं unacademy के ऐप पर फ्री जो क्लासेस होती हैं, प्लेटफॉर्म का एक आइडिया आपको हो सकता है वहाँ से, कैसे फीचर्स काम करते हैं, ये आप वहां पर जाकर देख सकते हैं। और पहली बार देखने के लिए आप मेरा कोड यूज करके जो है एंट्री ले सकते हैं स्पेशल क्लास में। और अगर आप unacademy के कोई भी Subscription लेकर हमारी रेगुलर बैचेस ज्वाइन करना चाहते हैं, सिंपली unacademy की वेबसाइट पर आइए, unacademy.com, start learning click करके अपना गोल सेलेक्ट कीजिए। वहां पर आपको चार्टर्ड अकाउंटेंसी CA मिल जाएगा। फाउंडेशन में जैसे अगर आप जाते हैं तो ये फाउंडेशन का home page, get subscription plus iconic दो ऑफरिंग्स हैं। प्लस के अंदर आपको सब कुछ मिलता है, multiple live classes, multiple teachers से पढ़ने का मौका, अनलिमिटेड एक्सेस। लेकिन इसके साथ अगर एड ऑन में आपको printed books, live mentorship, doubt solving भी चाहिए, then you can upgrade for iconic plus iconic lite. ये तीन ऑप्शंस आपके पास है। Lite is only for the test series. And subscription लेने से पहले जरूर वेबसाइट को चेक करें, प्राइसेस चेंज होते रहते हैं। लेकिन एक बात तय है, वो ये कि अगर आप ये कोड लगाओगे तो जो भी मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट आपके परचेज करते समय होगा वो आपको मिल जाएगा। So this is my code which you can use, CAPRANAV, C आपका एम, प्रणव मेरा name. Thank you so much guys, hope so it was helpful for you. If you are a new subscriber, if you are a new viewer, don't forget to subscribe. And अगर आपको कंटेंट अच्छा लगा हो तो video को लाइक करें और video को शेयर करें अपने उन दोस्तों के साथ जिनको इस चीज की जरूरत है। Thank you so much guys, bye bye, take care and let's crack it.